हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 22 जून और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के दिन के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। तो अगर आप दोस्तों किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। पूरी वीडियो आपको ध्यान से देखनी है, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है और दोस्तों एंड में जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है आपसे उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। टॉप 15 लोग का नाम डेली लिया जाता है तो आप लोग भी टॉप 15 में आ सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था, भारत की दूसरी सबसे बड़ी सार्वजनिक क्षेत्र की बैंक कौन सी है? तो वो है पंजाब नेशनल बैंक। अगला था, दिल्ली ने अस्पतालों में बेड और वेंटिलेटर के बारे में पता करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया था? तो दिल्ली ने लॉन्च किया था दिल्ली कोरोना ऐप और वहीं मुंबई ने ऐसा ही एक ऐप लॉन्च किया है एयर वेंटी नाम का। इन दोनों क्वेश्चंस के बारे में जिन लोगों ने डिटेल में और करेक्ट आंसर किया है उन टॉप 15 लोग के नाम मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है, विश्व संगीत दिवस कब मनाया गया? World music day. तो ये दोस्तों मनाया जाता है 21 जून को। प्रत्येक वर्ष 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे भी मनाया जाता है। International yoga day कल हम लोगों ने जाना इसके बारे में। आज 21 जून को ही आप लोग जानिए कि विश्व संगीत दिवस भी मनाया जाता है। एक्चुअली में दोस्तों 1982 में 1982 में फ्रांस में एक समारोह आयोजित हुआ था, फेटे डी ला म्यूजिक। तो फेटे डी ला म्यूजिक नाम का जो समारोह हुआ था तभी से इसकी नींव पड़ी विश्व संगीत दिवस की। क्लियर है? थीम की अगर बात की जाए तो दोस्तों इस बार थीम डिसाइड नहीं हो पाई है, क्योंकि हर वर्ष एक कार्यक्रम आयोजित किया जाता है, फंक्शन आयोजित किया जाता है और इस बार जो था कि कोविड नाइन्टीन महामारी फैली हुई है, इस वजह से कोई इवेंट हो नहीं रहा है, तो इस बार कोई ऑफिशियल थीम डिसाइड नहीं है। तो पिछली भी बार वाली हम लोग थीम याद रखेंगे 2019 वाली। क्या थी 2019 की थीम? 2019 की थीम थी म्यूजिक एट द इंटरसेक्शन। क्या थी? Music at the intersection. Clear है? अब ये तो है दोस्तों जून मंथ का इंपॉर्टेंट डे। आज हम लोग रिवाइज कर लेते हैं जून मंथ में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे आए हुए हैं। तो सबसे पहले 1 जून को मनाया गया वर्ल्ड मिल्क डे, जिसकी थीम रखी गई थी 20 anniversary of the world milk day. 2 जून को तेलंगाना स्थापना दिवस, 2 जून को ही इंटरनेशनल सेक्स वर्कर्स डे, 3 जून को विश्व साइकिल दिवस, 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जिसकी थीम थी सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी, 7 जून को वर्ल्ड ब्लड सेफ्टी डे, 8 जून को वर्ल्ड ओशियन डे यानी विश्व महासागर दिवस, इसकी थीम थी innovation for a sustainable ocean. 12 जून को दोस्तों मनाया गया विश्व बाल श्रम निषेध दिवस और 14 जून को जो इम्पोर्टेंट डे मनाया गया था वो था वर्ल्ड ब्लड डोनर डे। ये भी इम्पोर्टेंट डे है, इसको भी याद रखना आपको, ठीक है, जिसकी थीम रखी गई थी सेफ ब्लड सेव्स लाइफ्स। और वहीं 15 जून को मनाया गया दोस्तों विश्व पवन दिवस यानी वर्ल्ड वाइंड डे।
और 20 जून को अभी कल मैंने आपको बताया विश्व शरणार्थी दिवस, जिसकी थीम थी एवरी एक्शन काउंट। और 21 जून, इसको भी कल मैंने आपको कवर किया था, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, सबसे इंपॉर्टेंट, इसकी थीम थी yoga for health, yoga at home. Okay, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में किस नोबेल विजेता लेखक ने अपने उपन्यास क्लारा एंड द सन को लॉन्च करने की घोषणा की? तो अभी हाल ही में दोस्तों काजुओ इशिगुरो ने, जो कि नोबेल विजेता हैं, आप सभी को याद होगा, क्लारा एंड द सन नाम का एक बुक लॉन्च करने वाले हैं, एक उपन्यास लॉन्च करेंगे। कब लॉन्च करेंगे? ये लॉन्च करेंगे इसे मार्च 2021 में, ठीक है, मार्च 2021 में लॉन्च करेंगे। तो इसके लिए अनाउंसमेंट इन्होंने कर दिया है। अब चलिए काजुओ इशिगुरो के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। इनको दोस्तों वर्ष 2017 का नोबेल मिला था, इनको साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था, लिटरेचर के फील्ड में दिया गया था 2017 में नोबेल प्राइज़, ठीक है। नोबेल प्राइज़ जब से ये पाए हुए हैं तब से इन्होंने अभी तक अपना कोई भी नॉवेल लॉन्च नहीं किया है, कोई भी उपन्यास लॉन्च नहीं किया है। तो ये इनका नोबेल प्राइज़ जीतने के बाद पहला नॉवेल होगा, ठीक है, पहला उपन्यास होगा क्लारा एंड द सन। वैसे तो उन्होंने आठ नॉवेल लिखे हुए हैं, आठ उपन्यास लिखे हुए हैं अब तक, और उसके लिए कई बार ये दोस्तों कई अवार्ड भी पाए हुए हैं, बुकर प्राइज़ भी पा चुके हैं, नोबेल प्राइज़ भी अब पा चुके हैं, ठीक है। तो इन्होंने अब क्लारा एंड द सन को लॉन्च करने की घोषणा की, जो कि मार्च 2021 में लॉन्च होगा। अब दोस्तों आपको ए ऑप्शन में दिख रहे हैं अमर्त्य सेन जी, ये इंडिया के हैं और इनको भी नोबेल प्राइज़ मिल चुका है। कल ही मैंने आपको बताया था 1998 में मिला था इनको नोबेल प्राइज़, ठीक है। अच्छा दोस्तों, इनको कल अवार्ड मिला था तब मैंने बताया था, रिवाइज कर लेते हैं क्या था अवार्ड। इनको दोस्तों जर्मन बुक ट्रेड का शांति पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। अच्छा, अब आया है जून मंथ का इम्पोर्टेंट बुक, तो हम लोग जून मंथ का इम्पोर्टेंट बुक रिवाइज कर लेते हैं। एक अभी पुस्तक आई थी शुरुआत में जून मंथ में, अब्दुल मन्नान ने लिखा था behind the mask, important book था, मैंने आपको बताया था कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जो भी बुक होगी वो इम्पोर्टेंट है। Behind the mask Abdul Mannan ने लिखा। और एक बुक आई थी द ड्राई फास्ट मिरेकल, इसको दोस्तों ल्यूक कार्टिन्हो ने लिखा था रशीद अल नुमी के साथ मिलकर के। दो पुस्तक आपको याद रखनी है, तीसरी ये काजुओ इशिगुरो की जो आने वाली है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन पर ऑटोमेटेड टिकट चेकिंग और मैनेजिंग एक्सेस मशीन स्थापित की गई? तो अभी हाल ही में दोस्तों नागपुर रेलवे स्टेशन पर automated ticket checking and managing access machine स्थापित की गई, यानी A T M A, A T M A access machine स्थापित की गई है नागपुर रेलवे स्टेशन पर। ये क्या करेगा? तो इस मशीन के जरिए दोस्तों ऑटोमेटिकली ही लोग अपना टिकट चेक करा पाएंगे, लोगों के टिकट की चेकिंग हो पाएगी, जिससे कोविड नाइन्टीन के संक्रमण का खतरा नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक टिकट चेकिंग और मैनेजिंग एक्सेस के लिए मशीन स्थापित की गई है नागपुर रेलवे स्टेशन पर। नागपुर रेलवे स्टेशन जो आता है दोस्तों, ये सेंट्रल रेलवे जोन के अंतर्गत आता है, और जो सेंट्रल Railway जोन है इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। ओके, टोटल भारत में है 18 Railway जोन अब हो चुके हैं, पहले था 17 Railway जोन। और जब 17 Railway जोन था तब मैंने आपको एक ट्रिक वाइज वीडियो दी हुई थी, अगर आपने नहीं देखा वो वीडियो देख लीजिएगा। 18वें Railway जोन के बारे में मैं आपको बता दे रहा हूँ, बाकी सारी डिटेल आपको उस वीडियो में मिल जाएगी। 18वां Railway जोन दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है विशाखापत्तनम में और इसका नाम है दक्षिण तटीय Railway जोन, यानी south coastal railway zone. Clear है, ये 18वां Railway जोन है। और बाकी जो 17 हैं इनके बारे में मैंने आपको ट्रिक वाइज वीडियो दी हुई है, आप ढूंढेंगे तो मिल जाएगी। अभी Railway से एक और क्वेश्चन आया था। इंडियन Railway ने दोस्तों चाइना से 471 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया है, ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है। वो कॉन्ट्रैक्ट क्या था? कानपुर सेंट्रल Railway स्टेशन से लेकर के पंडित दीनदयाल उपाध्याय Railway स्टेशन के बीच में सिग्नल सिस्टम स्थापित करना था चाइना की कंपनी को, जिसमें वो डिले कर रही थी, इस वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया गया। बाकी इंडियन Railway के बारे में बेसिक जानकारी तो मैं आपको बता चुका हूँ कई बार। आप लोग जानिए भारतीय Railway बोर्ड के अध्यक्ष जो हैं वो हैं विनोद कुमार यादव जी, इनका नाम याद रखना है। रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल जी। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में किस यूरोपीय देश ने कोरोना वार्न ऐप लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों जर्मनी ने लॉन्च किया है कोरोना वार्न ऐप। ये ऐप दोस्तों इंडिया में है आरोग्य सेतु ऐप, कुछ इसी प्रकार से ये भी वर्क करता है, ठीक है। तो ये basically Bluetooth short range radio का यूज़ करता है। जब लोग एक दूसरे के संपर्क में आते हैं, एक दूसरे के निकट में आते हैं, तो उनमें अगर कोई कोविड का पॉजिटिव है तो फिर ये उसको अलर्ट नोटिफिकेशन देगा। तो अभी तक का ये बेस्ट ऐप माना जा रहा है जर्मनी की तरफ से और यूरोपियन कंट्री में ये लॉन्च किया गया है। जर्मनी ने इसे विकसित किया है दोस्तों। जर्मनी की गवर्नमेंट ने सभी से अपील भी किया है कि इस ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा लोग डाउनलोड करें। अब ये तो ऐप दोस्तों जर्मनी ने लॉन्च किया है। जर्मनी एक यूरोपियन कंट्री है। यहीं से हम लोग एक क्वेश्चन रिवाइज कर लेते हैं। इटली, इटली ने दोस्तों एक ब्रेसलेट लॉन्च किया था। वो ब्रेसलेट था I feel you. I feel you नाम का जो ब्रेसलेट था वो भी कुछ इसी प्रकार से वर्क किया करता था, ठीक है। दोस्तों जर्मनी आया है तो हम लोग मैप में देख लेते हैं जर्मनी कहाँ पर है। तो ये रहा वर्ल्ड मैप में प्यारा भारत हमारा। यहाँ से आएंगे हम लोग यूरोपियन कंट्री की तरफ, तो इधर ये दिख रहा है आपको जर्मनी। थोड़ा सा और जूम करते हैं दोस्तों। जर्मनी अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर करता है? तो जर्मनी दोस्तों अपना बॉर्डर शेयर करता है पोलैंड से, पराग्वे से, वियना से, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, ठीक है। फिर इधर फ्रांस से, नीदरलैंड से, डेनमार्क से, कई कंट्रीज से अपना बॉर्डर ये शेयर कर रहा है, ठीक है। जर्मनी, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन। जर्मनी की जो चांसलर हैं वो हैं एंजेला मार्केल। जर्मनी एक यूरोपियन कंट्री है, यहाँ की करेंसी है यूरो। क्लियर है। नेक्स्ट बात करते हैं, एशियाई विकास बैंक के अनुसार 2020 में एशिया की वृद्धि दर क्या होगी? तो दोस्तों एडीबी ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 2020 के लिए अपना एक आउटलुक जारी किया है, जिसमें इन्होंने बताया है कि एशिया की वृद्धि दर होगी 0.1%। कितना होगी? 0.1% एशिया की ग्रोथ रेट होगी, ठीक है।
2020 के लिए। और वहीं भारत की इकोनॉमी पर इन्होंने प्रेडिक्शन किया है कि भारत की अर्थव्यवस्था माइनस फोर परसेंट होगी, यानी चार परसेंट से सिकुड़ेगी, ठीक है, स्लो डाउन होगी चार परसेंट से, तो यानी कि माइनस फोर परसेंट होगी। तो ये नया एशियन डेवलपमेंट का आउटलुक जारी हुआ है अभी हाल ही में। पिछली बार जब इसने जारी किया था अप्रैल में, तब इसने अनुमान बताया था 2.2 परसेंट का एशिया की ग्रोथ का, ठीक है। अब इसने और घटा दिया है। वैसे तो दोस्तों मैं इस टाइप का क्वेश्चन आजकल नहीं ले रहा हूँ। इसका रीज़न ये है कि मैं जानता हूँ सभी जितने भी बैंक हैं, जितने भी रेटिंग एजेंसीज हैं, सभी अपना अनुमान घटाएंगे, एक बार फिर से घटाएंगे, क्योंकि जैसे जैसे लॉकडाउन बढ़ता जाएगा, जब तक कोरोना वायरस की वैक्सीन नहीं आ जाती है या प्रॉपर तरीके से दवा नहीं आ जाती है जिससे ये क्राइसिस दूर नहीं होता है, तब तक जितनी भी रेटिंग एजेंसियां हैं ये बार बार अपना अनुमान घटाएंगी। और यही वजह है कि मैं इस टाइप का क्वेश्चन नहीं लेता हूँ, क्योंकि अभी अगर वो क्वेश्चन ले लिया गया फिर कुछ दिन बाद वो चेंज कर देगा अपना रेटिंग अनुमान, तो आप लोग कंफ्यूज रहोगे। तो इसी वजह से इस टाइप का क्वेश्चन नहीं लेता हूँ। अभी बहुत सारे क्वेश्चन आए, फिच रेटिंग ने जारी किया था कुछ, ठीक है, ट्रिपल बी ग्रेड में किया था इंडिया को, और उसके बाद और भी ऐसे ऐसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते रहते हैं जो जिसमें सब लोग अपना अपना आउटलुक जारी करते हैं, लेकिन मैं उस क्वेश्चन को नहीं लेता हूँ। जैसे अभी आप देख लो, अप्रैल में एडीबी ने अपना अनुमान बताया था और जस्ट दो महीने में अपना अनुमान घटा दिया है। अभी अगर और लॉकडाउन बढ़ा तो और भी अनुमान घट सकता है, ठीक है। फिलहाल हम लोग बात कर लेते हैं एडीबी की, एशियन डेवलपमेंट बैंक की। तो इसकी स्थापना हुई 1966 को, मनीला फिलीपींस में है इसका हेडक्वार्टर। मसात्सुगु असकावा जी हैं इसके वर्तमान में अध्यक्ष। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में ओला कैब कंपनी ने किस नाम से आपातकालीन सेवा शुरू की? तो अभी हाल ही में ओला कैब ने दोस्तों ओला इमरजेंसी सर्विस शुरू की है। ये जो ओला इमरजेंसी सर्विस है, वैसे तो ये शुरू पहले से ही हुई थी, लेकिन तब जब ये पहले शुरू हुई थी, जब ये चलती थी, तब केवल ये कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए ही थी, यानी मरीजों को घर से हॉस्पिटल पहुंचाना, हॉस्पिटल से घर पहुंचाना, केवल यही काम हुआ करता था। लेकिन अब जो ये शुरू की गई है, ये तमिलनाडु में शुरू की गई है। इसमें कुछ और चीज़ों पर छूट दी गई है, जैसे जैसे लोग दोस्तों इमरजेंसी सिचुएशंस में स्टेशन तक जा सकेंगे, या अगर उनको एयरपोर्ट जाना होगा तो वो एयरपोर्ट तक जा सकेंगे, ठीक है। तो ये तमिलनाडु में अभी शुरू हुआ है फिलहाल के लिए। ओला के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। ओला की स्थापना दोस्तों हुई 2010 में, और इसके संस्थापक और वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं वो हैं भावेश अग्रवाल। बेंगलुरु में है इसका हेडक्वार्टर। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में किस कंपनी ने कोविड नाइन्टीन उपचार की दवा लॉन्च की? तो दोस्तों कोविड नाइन्टीन के उपचार की दवा एक अभी हाल ही में लॉन्च हुई है, काफ़ी ज़्यादा चर्चे में है ये। इसको लॉन्च किया है ग्लेनमार्क फार्मा ने। किसने? ग्लेनमार्क फार्मा ने इसे लॉन्च किया है। कोविड नाइन्टीन के उपचार की ये दवा बताई जा रही है। ये एक एंटीवायरल ड्रग है, इसका नाम है फेविपिराविर। क्या नाम है? फेविपिराविर नाम का ये एंटीवायरल ड्रग है, और इसका जो ब्रांड है वो ब्रांड है फेविफ्लू, ठीक है।
फेबी फ्लू ब्रांड के तहत ये लॉन्च किया गया है। इसका प्राइस बताया गया है एक सौ तीन रुपये पर टेबलेट, एक सौ तीन रुपये पर टेबलेट। तो ये drug control general of India से मंजूरी भी पा चुका है। केवल हल्के और मध्यम लक्षण वालों के लिए ही है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। केवल उन्हीं मरीजों के लिए है जो मरीज़ में अभी हल्के लक्षण हैं या फिर मीडियम लक्षण हैं कोविड नाइन्टीन के, ठीक है। जो गंभीर लक्षण वाले मरीज होंगे उनको वेंटिलेटर पर तो रखा ही जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, किस देश ने कोरोना और अम्फान तूफान से राहत के लिए 200 मिलियन यूरो देने की घोषणा की? ये यूरो का सिंबल है, तो 200 मिलियन यूरो देने की घोषणा की है फ्रांस ने। ये दोस्तों एक प्रकार से कंसेशनल डेप्थ होगा, यानी कि एक प्रकार से लोन ही समझिए इसे। फ्रांस देगा इंडिया को किस लिए? कोरोना वायरस से राहत के लिए। और जो अम्फान तूफान आया था अभी हाल ही में, जिसने उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में तबाही मचाई थी, खास करके पश्चिम बंगाल में, तो उससे राहत के लिए 200 मिलियन यूरो देगा फ्रांस, ठीक है। अब ये 200 मिलियन यूरो का मतलब अगर इंडियन करेंसी में बात की जाए तो लगभग 1700 करोड़ रुपए होते हैं। अच्छा, प्रधानमंत्री मोदी जी भी जब अम्फान तूफान आया हुआ था उसके बाद जब दौरा करने गए थे पश्चिम बंगाल में, तो उन्होंने भी 1000 करोड़ के राहत की घोषणा की थी, राहत बचाव कार्य के लिए, ठीक है। तो 1000 करोड़ रुपए की घोषणा प्रधानमंत्री मोदी ने की थी। 200 मिलियन यूरो की घोषणा फ्रांस ने की है। दोनों को आपको याद रखना है। फ्रांस और इंडिया आया है तो एक पॉइंट आपको याद रखना है। 2018 में दोस्तों चैंपियंस ऑफ अर्थ का अवार्ड मिला था फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन को और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, दोनों को एक साथ मिला था चैंपियंस ऑफ अर्थ का अवार्ड, इसे याद रखिएगा। चलिए अब फ्रांस आया है तो हम लोग फ्रांस के बारे में जानेंगे। भारत देख लीजिए, ये रहा हमारा। अब यहाँ से हम अगर यूरोप की तरफ बढ़ेंगे तो इधर जर्मनी के बगल में ही अभी मैंने आपको बताया फ्रांस, ये रहा फ्रांस, ठीक है। फ्रांस की राजधानी पेरिस, और फ्रांस ने ही दोस्तों जीता था 2018 वाला फीफा वर्ल्ड कप, दूसरी बार जीता था क्रोएशिया को हरा करके। क्रोएशिया ये रहा बगल में, ठीक है, मॉस्को रूस में हुआ था, इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रांस की राजधानी पेरिस में ही है दोस्तों, किसका हेडक्वार्टर? यूनेस्को का हेडक्वार्टर। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? फ्रांस की राजधानी पेरिस में ही। फ्रांस की करेंसी है यूरो। इमैनुअल मैक्रॉन यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है विश्व सिकल सेल दिवस कब मनाया गया? वर्ल्ड सिकल सेल डे, तो ये दोस्तों मनाया गया अभी हाल ही में 19 जून को। 19 जून को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है वर्ल्ड सिकल सेल डे, ठीक है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सिकल सेल रोग के बारे में जानकारी देने के लिए ये मनाया जाता है।
इसको दोस्तों यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा 22 दिसंबर 2008 को मंजूरी मिली थी। उसके बाद से ये मनाया जाना शुरू हुआ। सिकल सेल दोस्तों एक विकार होता है, विकार यानी कि बीमारियों का समूह समझ लीजिए, ठीक है, ग्रुप ऑफ डिसीज। ये आरबीसी को इफेक्ट करता है। आरबीसी जो होते हैं ना हमारी बॉडी में, उसको ये इफेक्ट करता है। तो इसके बारे में जानकारी देने के लिए, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये मनाया जाता है 19 जून को। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है 21 और 22 जुलाई को यूएसआईबीसी की 45वीं बैठक की मेज़बानी कौन करेगा? तो इसकी 45वीं बैठक की मेज़बानी करेगा दोस्तों भारत। यूएसआईबीसी, इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है United States India Business Council. तो ये बेसिकली भारत और अमेरिका के बीच में मीटिंग होती है और इसमें भारत और अमेरिका विभिन्न मुद्दों पर बात करते हैं बिजनेस से रिलेटेड, ठीक है। तो इसकी 45वीं बैठक होनी है। ये कब होगी बैठक? 21 और 22 जुलाई को, जिसकी मेज़बानी करेगा भारत। और चूंकि ये इस समय चल रहा है दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी का दौर, तो इस टाइम पर ये वर्चुअल ही मीटिंग होगी। तो वर्चुअल मीटिंग की यानी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के जरिए जो मीटिंग होगी, समिट होगी, इसकी मेज़बानी भारत कर रहा है। क्लियर है? इस बार ये 45वीं बैठक है। तो बस दोस्तों ये तो था हमारे आज के दिन का top 10 current affair. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। शेयर आप लोग नहीं कर रहे हो आजकल, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करो। कम से कम 5 से 10 फ्रेंड्स के पास आप लोग शेयर तो कर ही दिया करो। वीडियो एंड तक देखते आए हो यानी कि वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना और ऑल जो ऑप्शन आएगा उसको सिलेक्ट कर लेना, वरना नोटिफिकेशन सभी वीडियो की नहीं मिल पाएगी। और दोस्तों अब से डेली शाम को वीडियो आएगी तो आप लोग नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए, जिससे शाम वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए, क्योंकि शाम वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सभी लोग को प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाता है। और दोस्तों सेकेंड चैनल पर भी आज से वीडियो अपलोड होना शुरू होगी। बस लगभग 200 सब्सक्राइबर बचे हुए हैं 1000 सब्सक्राइबर में। ये हमारा छोटा सा टारगेट था, आप लोग इसे जल्दी से कंप्लीट करवा दीजिए। जैसे ही 1000 सब्सक्राइबर हो जाते हैं वीडियो अपलोड होना शुरू हो जाएगी उस चैनल पर भी, MJT education 2.0 पर, ठीक है। बहुत लोग पूछ रहे थे कि क्यों ये चैनल लॉन्च किया गया है, तो दोस्तों इसके पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। आजकल चैनल बहुत ज़्यादा हैक हो रहे हैं, तो ऐसे में सेकेंड एक चैनल होना ज़रूरी है जिससे आप लोगों को रेगुलर कंटेंट मिलता रहे, क्योंकि दोस्तों चैनल जब हैक हो जाता है तो वो लोग बहुत ज़्यादा डिमांड करते हैं और बहुत ही मुश्किल होता है जब चैनल रिकवर हो पाए। और दूसरा रीज़न ये था दोस्तों चैनल स्टार्ट करने का कि अगर मैं आपको कुछ स्पेशल टॉपिक पर या कुछ नया कंटेंट देना चाहूँ अदर सब्जेक्ट पर तो वो भी आपको दे पाऊँ, ठीक है। क्योंकि ये जो Current Affairs का चैनल अब बन चुका है और इस पर अदर वीडियोज़ का रिकमेंडेशन उतना अच्छे से होता नहीं है, तो आपको दूसरे चैनल पर अच्छा कंटेंट मिल सके, इस वजह से मैंने दूसरा चैनल भी स्टार्ट किया है। तो इस वजह से यही था मेन कारण और काफ़ी लोग इसके लिए पूछ रहे थे। वैसे तो टेलीग्राम पर मैंने आपको हिंट दिया हुआ था, लेकिन आप लोग जान लीजिए अब तो चैनल को जल्दी से जाइए सब्सक्राइब कर लीजिए उसे भी, जिससे आपको प्रॉपर तरीके से हमसे जो भी कंटेंट अपलोड किया जाए आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए, महान अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन को भारत रत्न कब दिया गया था? अगला है, उर्जित पटेल किस नंबर के भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर थे? दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा। अब जान लेते हैं उन लोगों के नाम जो लोग कल की वीडियो में डिटेल में आंसर किए थे। तो वो टॉप 15 लोग हैं श्याम शेर कुमार, साबिर आलम, मनु पांडे, ज्योति पचौरी, शांति प्रिया, नेहा जायसवाल, दिव्या पांडे, वंदना अग्रवाल, विकास कुमार, तापन कुमार, प्रिया सिंह, निरंजन शाह, रविशंकर, ब्रिजेंद्र पाल और स्वीटी। इतने लोगों ने डिटेल में और करेक्ट आंसर किया था। ये थे टॉप 15 लोग। आप भी सबसे पहले आंसर करके टॉप 15 में अपना नाम दर्ज करा सकते हैं।